Welcome to my channel. मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। भयंकर से भयंकर दांत का दर्द हो या दांत का कीड़ा हो दोस्तों, मिनटों में बिल्कुल ही बाहर निकल जाएगा। तो बहुत ही आसान रेमेडी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसमें आपको बिल्कुल भी पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने लिया है अमरूद के पत्ते, जिसे कि हमारे यहाँ जामफल कहा जाता है, कई जगह पर बिही के पत्ते कहा जाता है। आपके यहाँ अमरूद को क्या कहा जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर जो मैंने जामफल के पत्ते लिए हैं दोस्तों, कोशिश करें ताज़े पत्ते मिल जाएँ तो बहुत अच्छा है। सूखे हुए पत्तों में उतना फ़ायदा नहीं होगा जो कि ताज़े ताज़े हरे हरे पत्तों में होता है। कई भयंकर रोग ठीक करता है दोस्तों जामफल का ये पत्ता। तो जो जामफल होता है, अमरूद जो होता है, फल से ज़्यादा इसके पत्ते उपयोगी हैं कई बीमारियों को दूर करने के लिए। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं ना, जामफल के कुछ पत्तों को पानी में उबालकर उस पानी को पिएं, तुरंत ही वज़न कम होता है। जिन्हें दांतों में दर्द है, मसूड़ों से खून आता है, ठंडा पानी जिनके दांतों में चुभता है और ख़ासकर मुंह से जिनकी बदबू आती है, पायरिया की शिकायत है या मसूड़ों से खून निकलता है या दांत में बहुत ज़्यादा कैविटी है, कीड़ा लग गया है, तो उन्हें क्या करना, अमरूद की ताज़ी ताज़ी एक पत्ती ले लें। आप उसे कुछ देर अपने मुंह पर चबाते रहें, खूब अच्छी तरह से इसे चबाएं ताकि उसका जो रस है वह आपकी दाढ़ में, आपके दांतों में लगता रहे। दांत का कीड़ा तुरंत ही निकल जाता है दोस्तों, इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। तो ताज़ी ताज़ी पत्तियों को आप चबा चबा कर भी ये काम कर सकते हैं। बहुत से लोगों को चबाना अच्छा नहीं लगता कि अरे थोड़ी सी कसैली होती हैं इसकी पत्तियाँ, तो इसके लिए वे क्या करें दोस्तों, अमरूद की ताज़ी कम से कम आठ से दस पत्तियों को ले लें और इन दस पत्तियों को लेने के बाद आठ दस ज़्यादा भी ले सकते हैं आप, पत्तियों को धो लें और धोने के बाद आपको इसे अच्छी तरह से उबाल लेना है। दोस्तों अमरूद की जो पत्तियां होती हैं ना, ये हमारे मुंह के छाले तक को ठीक करती हैं, दांत के दर्द से राहत, दांत के कीड़े को मारती हैं, साथ ही साथ दांतों में यदि कैविटी हो जाती है तो उसे भी भरने का काम करती हैं अमरूद की पत्तियां। एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं दोस्तों, इसी के कारण तो विटामिन सी होता है, हमारे मुंह के घाव को भरती है, दांतों से जुड़ी हुई सारी समस्याएं दूर होती है। मुंह में यदि छाले हैं ना, तो जामफल की पत्तियों को चबा चबा कर थोड़ी देर बाद थूक दें आप उसे, मुंह का छाला तुरंत ही ठीक हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों यदि आपको दांतों में बहुत ज़्यादा चुभन हो रही है, बहुत ज़्यादा दर्द है, मसूड़ों से खून आ रहा है, तो पत्तियों को उबाल कर इस पानी से यदि आप कुल्ला करेंगे ना दोस्तों, तो भी आप देखेंगे कि आपको दांतों के दर्द से राहत मिलेगी और दांत का जो कीड़ा है दोस्तों बिल्कुल ही बाहर निकल जाएगा। दांत का दर्द काफ़ी खतरनाक होता है दोस्तों और सहन नहीं होता है। आप लोग डॉक्टर के यहाँ जाते होंगे, ज़रूर जाएं, परंतु इस घरेलू रेमेडी को भी एक बार कर कर देखें। हो सकता है आपके घर के आसपास ही पास ही अमरूद का पेड़ लगा हो, पौधा लगा हो।
तो यहाँ पर एक काम और कर सकते हैं, यदि आप लोगों को चबाना पसंद नहीं तो अमरूद की ताज़ी ताज़ी पत्तियों को ले लें, जो थोड़ी सी नरम नरम सी है, उसे तोड़ लें और इस तरह से तोड़ने के बाद इसे थोड़ा सा कुचल लें, क्रश कर लें, ताकि आपको चबाना ना पड़े। यदि आपको ऐसा लगता है बहुत कड़वी हम नहीं चबाएंगे तो इसे इस तरह से कूट लें और उसके बाद ये जो पेस्ट है इसे अपने दोनों दांतों के बीच दबाकर कुछ देर ज़रूर रखें, जितनी देर आप लोग रख सकते हैं, ताकि जाम की पत्तियों के सारे पोषक तत्व आपकी दाढ़ में, दांत में जहाँ कीड़ा लगा है वहाँ पर लगता रहे। इससे कीड़ा तुरंत ही निकल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों आप देखेंगे आपको दांत के दर्द से बहुत ही राहत दिलाएंगी। तो अमरूद की पत्तियां बहुत ही गुणकारी होती हैं दोस्तों, कई बीमारियों से हमें बचाती हैं और इसके अलावा तो अमरूद की पत्तियों का रस पीने से डेंगू के बुखार में भी फ़ायदा होता है। डायबिटीज़ रोगियों के लिए भी अमरूद की पत्तियों का पानी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जिन्हें हाई बीपी है ना दोस्तों, जोड़ों में दर्द है, उन्हें भी इसका अमरूद की पत्तियों का पानी ज़रूर पीना चाहिए, इतनी ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। पुराने समय में तो घर घर पर ही अमरूद का पेड़ लगा रहता था, इसलिए छोटी मोटी बीमारियों का इलाज हम लोग घर पर ही कर लेते थे। शायद आपके घर के आसपास या आप ही के घर पर लगा होगा। तो इस तरह से अमरूद की पत्तियों को कूटकर उसका रस एक रुई के फोहे में डाल दिया है, कॉटन बॉल में डाल दिया है और इस कॉटन बॉल को यदि पत्ती को नहीं दबाना चाह रहे तो इस कॉटन बॉल को दोनों दांतों के बीच दबा लें जहां पर कीड़ा लगा है दोस्तों। आप देखेंगे दांत का कीड़ा मर जाएगा, इतना ज़्यादा फायदेमंद है। अब इसके अलावा मैं आपको एक और तरीका बता रही हूँ कुल्ला करने का, जिससे कि आप इसे कुल्ला करेंगे ना, आप देखेंगे मुंह के छाले ठीक, मुंह का दांतों का दर्द ठीक, दांतों में जो पायरिया की बीमारी है बिल्कुल ही समाप्त हो जाएगी। दांतों में जो पीलापन है, सांस से जो बदबू आती है वह दूर होगी और दांतों का कीड़ा बिल्कुल ही मर जाएगा। तो यहाँ पर मैंने अमरूद की आठ दस पत्तियाँ ली हैं, एक गिलास पानी लिया है, तीन से चार मैंने फूल वाली लौंग ली है। ये देखिए, ये इस तरह की लौंग होती है ना, फूल वाली, ऊपर जो फूल बना रहता है इसमें, वो ली है तीन चार। तो लौंग क्या होती है? एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल गुण होती है, दर्द निवारक होती है, नेचुरल पेन किलर होती है, जो कि हमारे दर्द को तेज़ी से खींच लेती है। और दूसरी चीज़ दोस्तों जो कि आपको यहाँ डालना है, सेंधा नमक। नमक के बारे में भी आप सबको पता है दोस्तों कि नमक कितना अच्छा होता है। पुराने समय के लोग नमक से ही तो मंजन करते थे, तभी तो दांतों की कोई परेशानी पुराने समय नहीं होती थी। नमक हमारे दांतों की नसों को स्टिम्युलेट करता है और साथ ही साथ हमें दांतों के दर्द से छुटकारा दिलाता है, खासकर सेंधा नमक। दांतों की गंदगी को निकालता है, हमारे मसूड़ों को स्वस्थ रखता है। और इसीलिए तो पुराने समय के लोग जो नमक से मंजन करते थे ना दोस्तों, तो दांत की ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। लंबे समय तक उनके दांत मजबूत होते थे। एक उम्र में आने के बाद ही दांत हिलते थे, दांत गिरते थे या दांत खराब होते थे। आजकल तो कम उम्र में ही दांत खराब होने लगे हैं। बच्चों में चॉकलेट टॉफ़ी बहुत ज़्यादा खाते हैं, उससे दांत सड़ने लगते हैं। हम बड़े बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीते हैं, पान खाते हैं, तंबाकू खाते हैं, उससे भी हमारे दांत खराब होने लगते हैं। साथ ही ब्रश अच्छे से करना चाहिए, दिन में दो बार ब्रश।
ज़रूर करें। अगर हमारे दांतों में कोई खाने की चीज़ें फंसी रहती हैं, उससे भी सड़न पैदा होती है और दांत हमारे ख़राब होने लगते हैं। तो चलिए दोस्तों, दांतों के दर्द से राहत पाने का ये जो तरीका बता रही हूँ आपको, इसके लिए मैंने पानी को अच्छी तरह से उबाल लिया, अमरूद की पत्तियाँ, लौंग और सेंधा नमक डालकर। जैसे ही पानी अच्छा उबल गया है, आप देख सकते हैं पानी की रंगत बदल गई है और इस पानी को पहले तो मैंने एक कटोरी में खाली किया है और बाकी आप कोई ऐसे ग्लास में ले लें, हैंडल वाले ग्लास में, ताकि आप गरम-गरम पानी से कुल्ला कर सकें। इतना गरम लें जितना आप लोग सहन कर सकते हैं दोस्तों, ताकि उसकी गर्माहट भी बनी रहे। मतलब इस पानी को एकदम ठंडा ना करें। आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा पानी को गर्म ही रखा है। तो जाम की पत्तियां अच्छी तरह से पानी में उबल चुकी हैं और इसके सारे पोषक तत्व इस पानी में आ गए हैं, लौंग, सेंधा नमक, सारी चीज़ों का। इस पानी से आपको अब करना है कुल्ला। कुल्ला कैसे करना है दोस्तों, आपको इस पानी को अपने मुंह में भरना है। जैसे जितना ज़्यादा आप लोग भर सकते हैं, एक घूंट, दो घूंट, तीन घूंट। मुंह में भरने के बाद इस पानी को आपको कुछ देर मुंह में रोक कर रखना है। ऐसा नहीं कि मुंह में रखा और थूक दिया, मुंह में थोड़ी देर रख सकें, रोक सकें, जितनी देर आप लोग रोक सकते हैं, एक मिनट, कुछ सेकेंड, जितना भी आप रोक सकते हैं ज़रूर रोकें, ताकि दांत में ये लगता रहे। ये पानी हल्का गरम गरम ही लेना है, अमरूद की पत्तियों का, लौंग का और सेंधा नमक का ये पानी। और मुंह में चारों तरफ इस पानी को रखने के बाद थोड़ा सा आप हिलाते रहें। ये देखिए इस तरह से मैंने बॉईल किया है दोस्तों इस अमरूद की पत्तियों को, लौंग को, तो आप देख सकते हैं। और हिलाते रहें, फिर आप कुल्ला करें, मतलब फिर उस पानी को आप थूक दें। तो इस पानी को थोड़ा ज़्यादा बनाकर मैं रख रही हूँ क्योंकि मेरे यहाँ भी मेरी बेटी को दांतों में दर्द है। तो दिन में दो बार आप इस पानी से कुल्ला करें तो दांतों का दर्द ठीक होगा। यदि कीड़े लगे हैं तो कीड़ा भी निकल जाएगा। साथ ही साथ जो कैविटी की समस्या है, पायरिया की समस्या, सांस से बदबू आती है, वह भी दू, दूर होगी। तो अमरूद की पत्तियों के बहुत से उपयोग हैं। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, कमेंट जरूर करें इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और वीडियो कैसा लगा, साथ ही लाइक करें।